अखलेश पास्वान अगामी 29 अप्रेल को मुख्या पत के लिए भरेंगे नमांकन पत्र धूर की परखंट छेत अंतरगत टाटी दिरी पंचैट से अखलेश पास्वान ने तिरी अस्तरिय पंचैट चुनाव के लिए पेश किया मुख्या पत के लिए दावेदारी इस चुनाव हेतू अगामी 29 अप्रेल 2022 को मुखिया पत्र के लिए अपना नमांकन पत्र भरेंगे उन्होंने बताया कि विज़त कई वर्सों से पंचाइट के जनता के बित रहकर जनता के हर एक पते बड़े कामों में सयोग दिया है लोगों के बित उनके दुख सुख में सरीरिक सहता के साथ आखिक दूख से भी सेवा दी है पासवान ने अपने पंचाइट के लोगों के भरोसा दिलाते हुए वादा किया कि पिछले वर्से जो हमारे गाउं में विकास की कमी रह गई है उस कमी को निश्का पुर्वक पुरा करना पहला करत्तब्य होगा जैसे बिजली, पानी, सड़क जो लोग आवास पेंसन से वंचित हैं उन्हें आवास वपेंसन का परबन करवाना उन्होंने यह भी कहा है कि हर परकार का विकास को पंचैट के गाउं-गाउं में उतारने की वादा किया यह उन्हों बताये कि मैं कत्मी से ज्यादा करनी पर भरोसा करता हूँ औरों के जैसा केवल भासन ही नहीं बलकि जरुत मंदों को रासन भी उफलब करवाऊंगा अनुभावों की कस्वर्टी पर रखा हूँ खुद के आत्मबल को पंचैट के हित के लिए हर परकास के जनवाइधानिक कारे करना हमारा लक्षे होगा अन्तता अखिलेश पास्वाद ने बताया कि आने वाले 29 अपरेल को ताटी दिरी के सभी देव अस्थल का पूजा करते हुए निचैया बस्ती भर्मन करते हुए परखन करहले में नमांकन पत्र दाखिल किया जाएगा उन्होंने पंचैत के सभी बुढ़े बच्चे युवा एवं महिलाओं से अपिल किया है कि आने वाले 29 अपरेल को एक सांती संगिये तहत नमांकन पत्र भरने में हमारा होसला को बढ़ाने में सहयोग करें और अपना बहुमुल्य ओट देकर हमें सेवा करने का अवस्य मौ का गिंग